आपको पाकिस्तान की खून से सनी राजनीति को जानना हो तो एक परिवार का किस्सा समझें। शाहनवाज भुट्टो का परिवार, इस शाहनवाज भुट्टो का बाप मूलतः मेवाती मुस्लिम था और उत्तर प्रदेश के बटेश्वर के पास से निकल ये कुनबा पहले गुजरात पहुँचा। शाहनवाज ने एक हिंदू महिला से विवाह किया और जल्द राजनीति की ऊंचाई पकड़ता जूनागढ़ के नवाब का दीवान बन गया। शाहनवाज की अपनी काफ़ी जायदाद आज के सिंध में थी, सो आज़ादी के समय इसने नवाब को पाकिस्तान में मिलने को तैयार किया। जिन्ना और नवाब दोनों सहमत हुए, पर जूनागढ़ की हिंदू आबादी ने विद्रोह कर दिया और नवाब भाग खड़ा हुआ। शाहनवाज को मजबूरन भारत सरकार से समझौता कर जूनागढ़ भारत के हवाले किया। इसके बाद शाहनवाज ने भरसक कोशिश की कि सिंध एक आज़ाद मुल्क बने, पर गोरे दोस्त ये ख्वाहिश पूरी न कर पाए। खैर, लरकाना की अपनी लंबी चौड़ी जागीर में शाहनवाज भुट्टो ने राजनीति का कोठा खोल लिया। पाकिस्तान की फौज के बड़े बड़े अफसर और राजनेता यहाँ शिकार और हुस्न के शौक पूरे करने आते थे। इनमें से ही एक था बाद का पाकिस्तानी जनरल और तानाशाह अयूब खान। बताते हैं शाहनवाज की हवेली में पाकिस्तान की कई खूनी साजिश रची गईं, जिनमें से एक थी लियाकत अली के कत्ल की। शाहनवाज की बेटी यानी बेनजीर भुट्टो की फूफी मुमताज साहिबा पर अयूब खान से लगाकर कई बड़े अफसर फिदा थे और इस शहद को पाने को दौड़े आते थे। ये तब के पाकिस्तान की सबसे चर्चित महिला थी। मुमताज ने इश्क तो कई से किया, पर निकाह ब्रिगेडियर मोहम्मद मुस्तफ़ा से किया, अयूब का पालतू अफसर। 16 अक्टूबर एक हज़ार नौ सौ इक्यावन को पहले पाकिस्तानी प्रधानमंत्री लियाकत अली की हत्या हुई और यहाँ से सेना के मुँह खून लग गया। पहले उन्होंने अपनी कठपुतली सरकारें चलाई, जो इशारों पर न नाचे, मार दिए गए। जनरल अयूब खान ने एक हज़ार नौ सौ अट्ठावन में खुद सीधे गद्दी कब्जा कर ली और इसके बाद कई कत्ल किए गए। 1960 में इब्राहिम इस्माइल को ठिकाने किया तो 1960 में सुहरावर्दी और मोहम्मद अली बोगरा को। इस्कंदर मिर्जा बेमौत मरा तो खुद की ज़मीन भी दफन होने को न मिली। फिरोज खान नून ने राजनीति से संन्यास ले खुद की जान बचाई और ये सभी वही थे जिन्होंने पाकिस्तान की नींव रखी थी। पाकिस्तान बनने के महज 10 साल में सभी ठिकाने लगा दिए गए। अयूब खान के द्वार में अयूब की प्रेमिका मुमताज के कुनबे का रुतबा दिन दूना रात चौगुना बढ़ा। शाह नवाज़ के बाद परिवार की कमान उसके बेहद शातिर बेटे जुल्फिकार अली भुट्टो के हाथ थी। उधर जुल्फिकार मियाँ की बेगम थी एक बेहद खूबसूरत ईरानी कुर्द और अयूब के नायब याह्या खान इन पर फैदा थे। साथ ही जुल्फिकार की ही एक कराची की प्रेमिका को उसने यहिया की रखैल बनवा दिया, जिसका नाम था अकलीम अख्तर।
ये बंदी कभी पाकिस्तान की रानी कही जाती थी तो तानाशाही के दौर में जुल्फिकार की राजनीति चमकी। कई बड़े ओहदों पर होता जुल्फिकार पाकिस्तान का सदर तक बना। जुल्फिकार को अयूब ने विदेश मंत्रालय जैसे बड़े ओहदे दिए। अयूब की तानाशाही की सबसे बड़ी विरोधी थीं बेगम फातिमा जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना की छोटी बहन और लंबे वक्त तक अवैध रखैल भी। इन्हें आज भी पाकिस्तानी राष्ट्रमाता मानते हैं। 1965 की जंग के बाद अयूब का पाकिस्तान में जम के विरोध होने लगा। अयूब भी शराब का गुलाम हो चुका था। ऐसे में जुल्फिकार ने पाला बदल लिया और अयूब का विरोध किया। अब जहाँ अयूब ने एक एक विरोधी को चुन चुन के मारा, जुल्फिकार बचा रहा। एक हज़ार नौ सौ सड़सठ में फातिमा जिन्ना भी ठिकाने लगा दी गई। यहिया खान से दोस्ती के सदके जुल्फिकार अली भुट्टो न सिर्फ़ बचा, बल्कि आगे भी बढ़ा। एक हज़ार नौ सौ उनहत्तर में यहिया ने अयूब से गद्दी ले ली। यहिया खान चाहता था कि भुट्टो उसका प्रधानमंत्री बने, पर चुनाव में अवामी लीग को बहुमत मिला। जुल्फिकार मुजीबुर रहमान के खिलाफ पश्चिमी पाकिस्तान में भड़की जनभावनाओं का अगुआ बना यहिया के निर्देश पर। बांग्लादेश का जन्म हुआ पर जुल्फिकार अली भुट्टो ने फिर पाला बदला और यहिया के ही एक जनरल फजल हक के साथ मिल यहिया के सर हार का ठीकरा फोड़ उसे हाउस अरेस्ट करवा दिया। जुल्फिकार अब सेना का पालतू पाकिस्तान प्रमुख बना। शिमला में भारत को समझौते की टेबल पर हराकर उसने खूब वाह वाही बटोरी। लेकिन जो साजिशों से बढ़ते हैं, उन्हीं से मरते हैं। जुल्फिकार अली भुट्टो ने अपनी लोकप्रियता को भुनाने को सेना के पर कतरने का ख्वाब देखा। तमाम बड़े जनरल्स को किनारे कर एक जूनियर मोहम्मद जिया उल हक को सेना प्रमुख बना दिया। जिया उल हक सैनिक से कहीं ज़्यादा शातिर राजनीतिज्ञ था। जॉर्डन में ब्लैक सितंबर का षड्यंत्रकारी था। इजराइल के खिलाफ कई आतंकी घटनाओं और भारत के कश्मीर के आतंक का जन्मदाता भी था। जियाउल ने 1977 में जुल्फिकार अली भुट्टो को सत्ता से उखाड़ फेंक दिया और एक हज़ार नौ सौ उनासी में फांसी पर लटका दिया। भुट्टो कुनबे की ये अंत की शुरुआत भर थी। जिया के इशारे पर ही जुल्फिकार अली भुट्टो के छोटे बेटे शाहनवाज भुट्टो को लंदन में ठिकाने लगा दिया गया एक हज़ार नौ सौ पचासी में, पर जिया उल हक भी अपने गुनाहों को ज़्यादा दिन न ढो सका। एक हज़ार नौ सौ अट्ठासी में उसका उड़ता जहाज़ भी हवा में ही उड़ गया। कहते हैं इस करनामे को इजराइल ने भारत की मदद से अंजाम दिया था। किस्मत फिर चमकी तो जुल्फिकार अली भुट्टो की बेटी बेनजीर भुट्टो पाकिस्तान की पीएम बन गई। लेकिन यह भी कम न थी बाप से। इसने अपने ही बड़े भाई और पार्टी में प्रतिद्वंदी जुल्फिकार के बड़े बेटे मुर्तजा भुट्टो को सेना से मिल मरवा डाला। खैर, अंत में बेनजीर भुट्टो भी खूनी सेना की शिकार हुई। 2007 में उसे भी गोली मार दी गई।
आज पाकिस्तान की खूनी राजनीति का टारगेट इमरान और नवाज है। कौन कब तक जिंदा रहेगा कहना मुश्किल है, लेकिन पाकिस्तानी आवाम को पाकिस्तान की असल हुक्मरान यानी सेना की गुलामी से मुक्ति मिलेगी कभी? लगता नहीं। ये सब पाकिस्तान के साथ ही खत्म होगा, शायद बहुत जल्द।